अस्तालामुआलाइकूम अरहमतुल्ला। शुप्रियो शिक्खर्थी बिन्दो आशाकुरी तुम्रा शबाई भालवाँछो। एई वीडियोटा तुरी कोर्छी नवम्स्ट्रेनी शिक्खर्थी देजन्नो। इических विड्यों अरह और होराची देज वल्युपश्टी आशाक वीडियोगू minha andерм さak ओर्ष्टी वीडियो शिक्खर्थी रा क्रिआफ्जवतू प्लेस्ट वर शुप्रियोगूकू शक्ति दे़्वा आशाक व्योड शिक्खर्थी नवम्स्ट्रेन इव बांगला, इंग्रेजी, गोनित, बिग्गान, डिजिटाल प्रोजोक्ती, शास्तो शुरुख्खा, जीबनोची बिग्गा, इस्लाम शिख्खा, शील्पो, संगिस्कीती एवं, इदिहाश शामाजी बिग्गान, प्रत्तिक्ट विशुईरू पर अलादा अलादा कुरे प्लेलिस्ट पेजाच्छो, एक हैं तेके तुम्हें ते जार्जी बिशोरी भीडियो दरकार, खुब सहाजी तुम्हें देखिए निते परब्बे। Activity 8.3.2.1 Now, discuss and read the given metaphors used in the poem in the left column of the grid carefully. Write the explanation of those in the right column, one is done for you. 1.2.1 1.1 2.2.2 1.2 3.2 3.4 4.1 4.2 6.8 6.2 7.2 8.2 8.2 9.2 9.2 9.2 9.2 अधाबे उबु माटी आमादेर आमा रुपलोब्धी बारी आच्छे, शे भीशो एखाने लिखते होबे, जैमान ए नामबरे आचे कि, Hope is the thing with feathers, और थात आशा पालग चुकतो बाखी, एर एक्स्परेनेशन एखाने देवा आच्छे, the metaphor suggests that hope is like a bird that doesn't need specific words to convey its message, और थात, एखाने जी बेक्खाटा मदे द्या होएचे, रुपक्ती परमाशो द्याजे आशे एक्टी पाखीर मतो जार भार्ता प्रकाष करा जोनों इद्धिस्टोखनों सब्देर प्रोयजन होए ना, it is a form of expression that goes beyond language, एटा होचे प्रकाषे लिख्टी रूप जा भाषार बाइरेथ थाक्या, ते एखाने होचे एटा कि भावे आमादेर अन्रेस्टीनिंग बारिय आछी उपमाटिश एटामादेर लिखते होबे, एखे विगर बाकी छक गुलो पूरण करते हो, एक्टे विशोई ख्याल करो, एखाने देखो, जे छक टा बोए करा आचे ता आर जोनों कतो बेशी जाएका देवा, बाकी छक गुलो जोनों कतो अलपो जाएका देवा, कुन भाबी इच्छक एन मुद्ध ए अंसरा गुलो लाखा किन्तो शम्भबना, एदेह, कद छोलो छोटो छोटो छक, एड़ा होचे तुमादेर खाता आ आला दा शक कोरे लिखते होबे, तामी ए अंसरा गुलो जोनो छक ए इखाने लिख्छी ना, आला दा कोरे ए अंसरा मने ब्याख्खा देखब एबुं, शेवबु माटे कि भाबे आमार उब्रवधी बारी आछे शेगुलो लेखबुं। त्याक नामबरे जेटा छिलो मेटा छिलो मेटाफोर्स एरता मार देखलाम। तो एखने आमारे एक्स्प्लेइनेशन तो इटा मादे क्वेश्चिन उर्थे शक्खम। त्या, हाव दे मेटाफोर्स एन्हांस माई अन्डरेस्टेंडेंडेंग। अर्थत, उपमाटे की भाबाबे आये आमार उपलवधी बाराए। एखेत्रे, आमार लिखते पारी, इस मेटाफोर हेल्स मी भीजुआलाइज होप अज बार्ड क्रीइटिं अर्थत, ए रूपक्ति आमाके पाखी शाबे आशाके कल्पना कोरते सहाज्यो करे, एबंग आमार मने एक टी प्रामबंद चीत्रो तरी करे, ठीकेछे। एगेलो ए नमबर, तापर देखो बी नमबरें चेटा आछे, मेटाफोर्स बार रूपक्त दावा छिलो, देट पर्चेस इन दा सोल, जा अत्तरमध्य उरेशे बोशे। एर एक्स्प्लेशन बाव एक्खाटा होच्छे, ताप मेटाफोर इंपलाईज देट होप रिसाइड्स वीडिन दा हुमेन सोल। रूपक्ति बोशे, जे आशा मानुषर अत्तरमध्य थाके, टेकिंग ए प आपुक्ति क्यो हबे आमार उपलोब्धी बाराई, शेटा की हबे? इस मेटाफोर डिपेंस माइ अंडर्स्टेंडिंग अफ होप एज ए कॉंस्टेंट प्रेजन्स वीडिन आस। एर उपक्ति आमादेर मोध्धेक्ति द्रूबक उपस्ति थी शाबे? आशा गभिर हाबे बोचार, ठीकाचा? सी नामबर जे मेटाफोर्स टा छीलो, शेटा होच्छे? and sings the tune without the words. आर कथा छाराई, शूर गुन-गुन करे. एर एक्स्प्रेनेशन होच्छे, the metaphor suggests that hope is like a song that doesn't need specific words to convey its message. एर रूपक्ति परामाश्व दे ज्याशा होच्छेक्ति गानार मतो जार बार्त प्रकाश करा जोनो, निदिश्टकुन सब्देर प्रोजन होचे ना. It expresses beyond language. एटा भाशार बाईरे प्रकाश करे. तो, how the metaphors enhance my understanding? जे आमार अपुलोब धेके किवाबे होच्छे एटा बित्थी करे. This metaphor makes me feel that hope is a form of expression beyond words, something felt within adding depth to its meaning. और्थात, एर रूपक्ति आमाके एटा बुझे दै जे आशा सब्देर बाईरे अभिबेक्ति एटी रूप भिदोरे की चोनुभुतु होई, एबंगे र अर्थिर कोभीरोता जोग करे. This metaphor personifies home as a bird that never ceases to sing, indicating its enduring nature. और्थात, एई रूपक्ति आमानिक्ति पाखी शाबे आशा के प्रोकाश करे जा कोखनो गान करा बंधो करे ना, एटी तार इस्थाई प्रोकी ति रेक्ति ए इंगित्ते. आएट आमा रूपलुब्धिज्याहे बाडिया छे, this metaphor of hope never stopping emphasizes its persistence, making me appreciate its continuous influence, especially during tough times. और्था ताशारी रूपक्ति कखोनी थामबेना, तर अथो बशा के जोड़ दे, यबंग आमा के इर क्रमा गोतर प्रहाबेर प्रशूंशा करे, विशेष करे कोठीन शमाए. इन आमबरे जे metaphors बो रूपक रोयेचेता हुच्छे, and sweetest in the gel is hurt, in the gall is hurt, और सुमिस्टो यमन की चान जार मध्धो शोना जार. एक्स्प्लेनेशन टा हुच्छे, the metaphor compares hope's impact to the sweetness of a burst song, which is most noticeable during challenging time, the kill. और थत, रूपक टी आशार प्रहाब के, पाहिर गाने माधुजे शाथे तुलो ना करे, जा चैनलंगी शमाए सब्चे बेशी लख खनियो. एटा जेभाबे आमार उपलोब्धी के बिध्धी कोरेचे, शेटा होच्छे, the metaphor enhances my understanding by highlighting that hope is the most powerful and comforting during challenging situations. प्रतिकुल परिश्थे इते आशा, सब चे शक्ति शालिये बूंग शान्तोना दायोग, एजने इस्टा के हाइलाट कोरते, रूपक टा होच्छे यामार बज़ार उण्डूती कोरेचे. एफ नामबर इजे मेटाफोर्स्टा रोएचे एटा होच्छे, that could abash the little bird, जाकिना चोट्टु पाखिटी का अप्रस्थत करे. एड एक्स्प्रेनेशन बार ब्याख्खा होच्छे, the metaphor portrays hope as a small, resilient bird that cannot be easily defeated or discouraged by adverse conditions. रूपक्टी आशाके एक्टी छोटो, इस्थी तीस्थापग पाखिशेवे चित्रीतो करे, जा प्रतिकोल अवस्तात दारा शहजेई पराचीतो बार निरुष्षाहीतो करा जाए ना. एई रूपक्टी जेहाबे आमार उपलोथिकी बित्थी कोरेचे. एटी आमाके बुष्टे शाच्चो करे जे शुदुमात्रो तीब्रो ज़र, तीब्रो च्यालेंजेर पोति नहीं हीतो करे, आशाके प्रोभाबीतो बार निरुष्षाहीतो करते पारे. जी नामबरे रोये छे, जे इम मेटाफोर्स टा, शेटा हुच्छी, that kept so many warm, एटा बहुच जोन की उष्णू राखे. एर एस्प्लेनेशन टा हुच्छे, the metaphor suggests that hope provides comfort and warmth to many, highlighting its positive impact on people's lives. रुपक्टी बरामा शोद्याजे, आशा अनके जोनो शांतो ना एबं उष्णूतार प्रदान करे, मानोशे जीबोने एर इती बाचोक प्रोभाब तुले धरे. एटा जी हावे हुच्छे, आमार उपलोब्धिकी विध्धी करे छे. This metaphor shows me how hope brings warmth and comfort to many lives, making its impact on people's life. एट रुपक्टी आमांके देखाईचे की हावे, आशा अनक जीबोने उष्णूता एबं साच्छन्दू निया आछे, एर प्रहब के स्पोस्टो करे तुले. तापड एस नांबर जे मेटाफोरस बा रुपक्टा आछे, शेटा हुच्छे, I have heard it in the chillest land. आमी शुने छी, शीदे ओल तमो देशे, एर एक्स्प्लेनेशन बा बैख़ाटा हुच्छे, इस मेटाफोर ब्रोदेंस माइ अडरेस्टेंडिंग, एस्यूरिंग मी दध भूप केन एग्जिस्ट इवेन इंद प्रोजारी तो करे, आमां केट आशब तो करे, जेशाब चे कुछिन परेस्थिये, तो आशा ठाक्ते पाडे. आई नम्बार मेटाफोर बारूपक टा होच्छे and on the strangest sea और अभुद्त मों समुद्रे तो एर एक्स्प्रेनेशून टा होच्छे दिस मेटाफोर साजेस्ट देट होप पार्जिस्ट इवेन इन दान फेमिल्यार और unpredictable circumstances एर रूपक्टी परमश्रत आज आशा एमन की अपरताशी तो परेश थी एतो ठेके थाके एटा जेवाबी आमाँ रूपलोवधी की बिद्धी करेछे इस मेटाफोर एक्सपेर्स माई भीव making me realize that hope can be found in the most unexpected places जे एर रूपक्टी आमाँ दिस्ट्रिफोंगी प्रोशारी तो करेछे आमाँ के उपलोवधी करेछे जे आशा सब्चे अपरताशी तो जाएगाओ पावजेते पारे शर्बशे जे नांबर जे मेटाफोर्स बा रूपक्टा रोएचे एटा होचे येट, नेवर, इन एक्स्ट्रेम मेटी इटास्ट अक्राम फ्मी जोदियो कखनी चारम शमयो एटी आमार एक तीलो चाइनी एर एक्स्प्पेनेशन बाँ बैखा होचे ता मेटाफोर पोट्रेइस होप रूपक्ट आशा के शांग शम्पन हिशेबे चित्री तो करे येमान की शाबचे चारम पुरिस्त थी तो इटी अनुभब कारी बेक्तिर काश्ते के कहोणो के शोदाभी करे ना एबंग हावदा मेटाफोर्स एन्हेंस में आटास्टेंडिंग जे ये रूपक्ट की हावए आमार उपलोधिकी बित्धी करे छे इट एम्फिसाइजिस दे शेल्फिस्नेस शेल्फिलेस्नेस अफ होप डिपिंग माई अप्रेशियाशन फोर इस अबिलीटी तो एन्डियूर विदाउट सेकिंग माई थींग इन्रिटान एटा आशार निश्यार्थ तर रूपर जोडदे बिनिमाई पोराणिक कथा नाच्यावार छारा शोच्च करार खमतार चुन्नो आमार कीतो गताको गोभीर कोरे ठीकाचे जेत्ती हेल्ची बिनिमाई कोनों केछोई चायना त्या तो खण आम आम आलोचना कोर्लाँ आशार शोलोबिष्टा, 65, 66, 62, 61, आज़वी कलास याम आम रहे भुच्छे याशार शोच्चर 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 8.3.3 एए एक्टिविटी ने अलचना कोर्बाँ शिक्खर तीर आतो खान तुम्रा देखले कलास 9, English, chapter 8, imaginations, page 116, 117, activity 8.3.2.1 आशेकुरी भीडियोटर तुम्हा देगासे भालो लेगेछे पड़ोबुर्ती पड़गोगुलो देखार आमंत्रुन जानी आजेखेनी बीड़ाई निच्छी अल्ला हाफेज